Hello students, I hope आप सभी बढ़िया होंगे। आप लोग लगातार मेरे से सवाल करते हैं, सर बताइए कि कौन से कॉलेज हैं जो बेस्ट हैं, जिनका चयन मुझे करना चाहिए अपने लिए चॉइस फिलिंग में। A K T U B pharm course की काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। अब बात आती है चॉइस फिलिंग की, और चॉइस फिलिंग करते टाइम गवर्नमेंट कॉलेज की लिस्ट क्लियर हो चुकी है। अब बात है जो अगला स्टेप की प्राइवेट कॉलेज की लिस्ट को क्लियर किया जाए। धीरे धीरे करके प्राइवेट कॉलेजेस की लिस्ट को मैं क्लियर करूंगा। इस वीडियो में मैं आपको टॉप टेन के जो कॉलेज हैं उनके बारे में बताने वाला हूं, जिसकी चॉइस फिलिंग आप करेंगे अपने A K T U B pharm course की चॉइस फिलिंग में। मैं यहां पर क्लियर करूंगा। देखिए, एक चीज तो मैं आपको हमेशा बताता हूं कि ए के टी यू में आठ सौ से ज़्यादा कॉलेज हैं। जब आप चॉइस फिलिंग कर रहे हो उस समय आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आठ सौ कॉलेज तो मैं स्वयं भी नहीं बता सकता हूं। आप अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस से भी और उसके साथ साथ अपने आसपास भी कॉलेजेस को तलाश करने का प्रयास जरूर करिए। उनको देखिए, हो सकता है कोई कॉलेज मुझसे छूट जाए, इस चैनल से छूट जाए, लेकिन आपकी नज़र में बेस्ट हो। खैर, मैं इस वीडियो में कुछ कॉलेजेस को बताऊंगा, फिर उसके बाद अगली वीडियो में और कॉलेज कवर किए जाएंगे। धीरे धीरे करके हम कोशिश करेंगे कि आपको पचास से साठ टॉप के कॉलेज जो है वो डिस्कस किए जाएं इस चैनल पर, जिससे आपको आपकी चॉइस फिलिंग में दिक्कत ना हो। चलिए लिस्ट को देखते हैं। उससे पहले आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए यदि पहली बार आप चैनल पर विजिट कर रहे हैं। उसके साथ साथ यदि आप अपनी चॉइस फिलिंग को हमारी टीम से करवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में ही दिए गए इंस्टाग्राम अकाउंट पर मैसेज करके आप अपनी चॉइस फिलिंग को हमारी टीम से करवा सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, कॉलेजेस को देखते हैं क्या है वो कॉलेज, उनकी फी क्या है, उनकी रैंकिंग क्या है और प्राइवेट कॉलेज में किस तरह से आप उनकी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। देखिए, इस लिस्ट में जो भी कॉलेज हैं उनको जो भी हमारी टीम के द्वारा तैयार किया गया है वो सब कुछ किस तरह से है कि आपको इंटरनेट के माध्यम से किस तरह से उनके रिव्यूज़ हैं उनके आधार पर, उसके साथ साथ स्टूडेंट के फीडबैक को लिया गया है कि क्या उन कॉलेज में जो स्टूडेंट पढ़ रहे हैं वहाँ पे सब कुछ बढ़िया है, उसी के आधार पर ये लिस्ट तैयार की गई है। चलिए देखते हैं उस कॉलेज लिस्ट को। चलिए फिर यहाँ से हम जानना स्टार्ट करते हैं कि ए के टी यू यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड जो फार्मेसी कॉलेज हैं, गवर्नमेंट की मैंने आपको लिस्ट क्लियर कर दिया है। अब यहाँ पर प्राइवेट के बारे में जानते हैं कि ए के टी यू यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड फार्मेसी कॉलेज प्राइवेट कौन से हैं जो बढ़िया हैं, जिनको आप अपनी चॉइस फिलिंग में रख सकते हैं। यदि आप रखना चाहेंगे तो इन कॉलेजेस की चॉइस फिलिंग आप ज़रूर करें यदि आप अपनी पढ़ाई को बेहतर तरीके से करना चाहते हैं। देखिए, ये जो लिस्ट है स्टूडेंट, ये दस कॉलेज की है, टॉप टेन के कॉलेज की है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये लिस्ट जो है वो टॉप टेन के कॉलेजेस के लिए ही वैलिड है या फिर आप टॉप टेन के कॉलेज में इन्हीं को रखें। ये आपकी भी चॉइस पर डिपेंड करता है। जैसे मान लीजिए कि आप सिर्फ अपने ज़िले के कॉलेज लेना चाहते हैं, आप बताइए कमेंट में कि आपको कौन सा कॉलेज चाहिए, आपको किस ज़िले में कॉलेज चाहिए। आपको मैं उस ज़िले की लिस्ट दूंगा कि इसमें कौन सा कॉलेज बेस्ट है। ये ऑल ओवर यू पी के जो ठीक ठाक कॉलेज हैं उनके बारे में इस लिस्ट में है चर्चा की गई है।
बेस्ट कॉलेज मैं आपको बताने वाला हूं ए के टी यू के टॉप फार्मेसी प्राइवेट कॉलेज। चलिए देखते हैं एक एक करके। अब देखिए कुछ स्टूडेंट ये भी कहेंगे कि आठ सौ कॉलेज हैं सर, यही दस ही बढ़िया हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तकरीबन आपको सौ कॉलेज मिलेंगे जो बढ़िया मिलेंगे, सौ से डेढ़ सौ कॉलेज, और वो लगातार डिस्कस होंगे इस चैनल पर। इसके लिए परेशान मत होइए, ये कोई लास्ट वीडियो नहीं है, ये कॉलेज लिस्ट की, प्राइवेट कॉलेज लिस्ट की फर्स्ट वीडियो और कॉलेज लिस्ट की सेकंड वीडियो है। जब तक चॉइस फिलिंग ओपन होगी तब तक मैं आपको उन सभी बढ़िया कॉलेजेस की कॉलेजेस की कंपैरिजन भी मैं आपको देने वाला हूं कि कौन कौन से कॉलेज बेस्ट हैं। जैसे प्राइवेट में किन्हीं दो कॉलेज में हम कंपैरिजन कर देंगे, इस तरह से कुछ वीडियोस और आएंगी और उसके हिसाब से आप और कॉलेजेस के बारे में जान पाएंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आप बस इसी पर रुक जाइए। चलिए देखते हैं ए के टी यू के फार्मेसी कॉलेजेस को। ए के टी यू यूनिवर्सिटी के affiliated top private pharmacy college में Viral Biology यूट्यूब चैनल से जुड़कर और डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम ग्रुप से आप जुड़कर अपने फार्मेसी एडमिशन को बहुत अच्छे से स्मूथली आप एक बढ़िया कॉलेज में पहुंच पाएंगे। उसके साथ साथ आप यदि फार्मेसी की प्रिपरेशन भी करना चाहते हैं अपने सेमेस्टर एग्जाम की, आपके एडमिशन के बाद भी ये चैनल आपके साथ जुड़ा रहेगा। आपको ए के टी यू यूनिवर्सिटी की सारी खबरें, यहाँ पर क्लासेस भी स्टार्ट होने वाली हैं फार्मेसी की फर्स्ट सेमेस्टर के लिए। जो स्टूडेंट ज़्यादा चिंतित हैं कि सर पता नहीं मेरे कॉलेज में पहले से क्लासेस चल रही हैं तो पहले ही चैप्टर से मुझे पढ़ाया जाएगा, या फिर जो डायरेक्ट एडमिशन वाले हैं वो पहले से पढ़ के बैठे रहेंगे, परेशान मत होइए, पूरा फर्स्ट सेमेस्टर इस चैनल पर पढ़ाया जाएगा बहुत ही आसानी से, बहुत ही अच्छे तरीके से। तो ये सारी चीज़ें ओवरऑल जो पैकेज है वो आपको इसी चैनल पर मिलेगा। जुड़ जाइए सब्सक्राइब करके, जहां पर आपको लगातार हर इंफॉर्मेशन ए के टी यू यूनिवर्सिटी की और उसके बाद कॉलेज में पढ़ने के बाद भी, एडमिशन के साथ भी, एडमिशन के बाद भी। पहला जो कॉलेज आपका आता है वह है doctor M C Saxena college of pharmacy, जो यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज, हम लखनऊ की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर doctor M C Saxena college of pharmacy. तो मैं सबसे पहले लखनऊ के लोकेशन वाइज यदि हम बात करें तो यहाँ पर लखनऊ लोकेशन में doctor M C Saxena college of pharmacy जो कि आपका पहला कॉलेज है। सेकंड कॉलेज है आपका K I T group of institute college of pharmacy, यह आपका है सेकंड कॉलेज स्टूडेंट, जो कि आपके लिए फार्मेसी कॉलेज के लिए आप इसका भी चयन कर सकते हैं। अब स्टूडेंट इस चीज में कंफ्यूज हो जाएगा, सर के I T जो है वो कम बढ़िया है क्या डॉक्टर एम सी सक्सेना से? ऐसा कुछ नहीं है, इस लिस्ट में जो भी कॉलेज हैं वो बढ़िया है। पहला कॉलेज क्या है? Doctor M C Saxena college of pharmacy Lucknow location. Total tuition fee जो इसकी लगती है दो लाख बयासी हजार, two point eight two lakh पूरा ओवरऑल चार साल की फीस है, और हॉस्टल छोड़ के, ये भी बता दे रहा हूँ, ये जो फी है ये सिर्फ कॉलेज की फी दी गई है जो इस लिस्ट में है, ये सिर्फ चार साल की फी है, आपकी टोटल फोर ईयर की फी है ये। ये ध्यान दीजिएगा आप लोग, नहीं तो बाद में सवाल आ जाए कि ये एक साल की फी है क्या, या फिर कॉलेज के हॉस्टल और फूड को लेके। नहीं, हॉस्टल और खाना ये सब छोड़ छाड़ के बस खाली ये कॉलेज की फी है और चारों साल की फी है। ठीक, चलिए देखते हैं के I T group of institute. या इसके बाद स्टूडेंट्स जो दूसरा कॉलेज आता है वो आता है K I T group of institute लोकेशन गाजियाबाद, जानते हैं आप इसके बारे में, के I T group of institute के बारे में। टोटल ट्यूशन फी जो है आपकी वो two point eight two lakh per year है और ये आपको कॉलेज जो है आपका गाजियाबाद में पड़ता है और one of the best college है आपका, बहुत ही बढ़िया कॉलेज है। यदि आप गाजियाबाद लोकेशन में चयन कर रहे हैं तो इस कॉलेज को आप निश्चित तौर पर भरें, एक अच्छा कॉलेज निकल के आता है ये। <clears throat> अगले कॉलेज की तरफ चलते हैं जो गौतम बुद्ध नगर यानी कि नोएडा का कॉलेज है, Galgotia college of pharmacy, location Gautam Buddh Nagar, Gautam Buddh Nagar का ये कॉलेज है। Total fee five point one six lakh. थोड़ा सा जो गौतम बुद्ध नगर नोएडा साइड के कॉलेज हैं वो थोड़े महंगे हैं, थोड़ा लखनऊ के कॉलेजेस के कंपैरिजन में, या फिर बात करें जो रूरल एरिया के कॉलेजेस हैं उनसे थोड़ा सा कॉस्टली हैं, ये मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ। लेकिन बढ़िया कॉलेज है, यदि आप इसका भी चयन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं गलगोटिया कॉलेज ऑफ फार्मेसी का। यदि हम प्रयागराज लोकेशन बात करें, देखिए इसीलिए मैंने इस लिस्ट में जो भी कॉलेज रखे हैं लगभग सभी सिटी के एक दो कॉलेज जो बेस्ट हैं उन्हीं के बारे में चर्चा कर दी गई है, जहां पर ज़्यादा स्टूडेंट जाना प्रेफर करते हैं। बाकी अभी हर जिले की लिस्ट आएगी, आप भी अपने ज़िले का नाम लिख सकते हैं, जिससे आने वाली वीडियो में उन जिलों के जो बेस्ट कॉलेज हैं उसको भी क्लियर करने का प्रयास किया जाएगा। और उसके बाद कॉलेज का कंपैरिजन भी किया जाएगा, कौन सा कॉलेज है, दो कॉलेज में आप कंफ्यूज रहते हैं ये सर बेस्ट है कि ये बेस्ट है, तो मैं आपको उन दोनों के अच्छाइयाँ, दोनों की जो भी डार्क साइड है वो भी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब यहाँ पर क्या है, United Institute of Pharmacy, United College of Engineering and Research, ये आपका इलाहाबाद यानी कि जिसका नाम अब बदला हुआ नाम प्रयागराज है, तो वहाँ पर है। टोटल ट्यूशन फी जो है two point eight two lakh approx, इसी के आसपास रहेगा। देखिए जो भी फी मैं बता रहा हूँ कोई एग्जैक्टली फी नहीं है, वो आपकी अप्रॉक्सीमेट उतना देना होगा, उससे दस बीस हज़ार रुपये ज़्यादा उससे कम हो सकता है। ये मैं आपको इसके लिए आपको श्योर रहना होगा, नहीं पता लगे बाद में पूछो को सर आपने इतना बताया था अब ज़्यादा लग रहा है। चलिए लखनऊ लोकेशन पे आते हैं, तो एक और बढ़िया कॉलेज जो कि आपका Babu Banarsi Das Northern Indian Institute of Technology, ये आपका लोकेशन है लखनऊ। टोटल जो इसकी ट्यूशन फी है वो आपकी two point five three lakh से लेकर two point eight two lakh के बीच में इसकी फी रहेगी। आप लोग ध्यान दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा। लखनऊ का एक और बढ़िया कॉलेज जहां पर आप एडमिशन के दौरान अपनी चॉइस फिलिंग के दौरान इस कॉलेज की भी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, Rameswaram Institute of Technology and Management की लोकेशन लखनऊ है, इसको मैं क्लियर कर देना चाहता हूं आपके साथ। टोटल जो इसकी ट्यूशन फी है स्टूडेंट वो है two point eight two lakh, या इसकी है आपकी टोटल जो इसकी ट्यूशन फी दो लाख बयासी हजार रुपए। उसके बाद अगर हम बात करें वाराणसी लोकेशन में, तो वहां पर वाराणसी कॉलेज ऑफ फार्मेसी, इसके बारे में आप जानते होंगे, लोकेशन जो है वो वाराणसी है। Total tuition fee three point eight zero lakh per year, per year नहीं टोटल फोर ईयर की, यही तो मैं आपको चेक कर रहा हूं ना। चलिए N I T, N I T Gautam Buddh Nagar यानी कि एन I T Noida, दोनों चीज़ आपका वहाँ पे सर्च करने पे आ सकता है। तो ये एन I T Noida जो है वो भी आपका बेस्ट कॉलेज है। अब कुछ लोग एन I T Noida और गलगोटिया में मेरे से पूछेंगे कि बताइए इनमें से कौन सा बेस्ट है, तो ऐसे सवाल आपके मन में आते हैं। ऐसे सवाल जब आपके मन में आए तो दोनों की कुछ खासियत है, दोनों के कुछ गड़बड़ियां भी हैं, उसके बारे में एक वीडियो आएगा, एक सेपरेट वीडियो आएगा जहां पर मैं गौतम बुद्ध नगर के कॉलेजेस के बारे में ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है, तो मैं क्लियर करने का प्रयास करूंगा, एक वीडियो आएगा। और एन I T बहुत अच्छा कॉलेज है, पढ़ाई लिखाई में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया कॉलेज है, इसका भी चयन आप कर सकते हैं। थोड़ा सा महंगा रह सकता है, लेकिन ये आप ध्यान दीजिएगा, ये गलगोटिया से भी महंगा है। ये मैं आपको बता दे रहा हूँ कि फार्मेसी के मामले में इसकी फ़ी गलगोटिया से भी ज़्यादा जा सकती है, तो थोड़ा सा इसमें आप इंक्वायरी कर लीजिएगा कॉलेज में कॉल करके। बाकी मैं भी एक वीडियो आएगी उसमें मैं क्लियर करने का प्रयास कर दूंगा, ठीक है। तो उसकी जो टोटल ट्यूशन फ़ी है वो है four point one two lakh. देखिए फ़ी में थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है, टीम के लोगों ने जो भी जानकारियां हैं वो इंटरनेट के माध्यम से और कॉलेजेस के माध्यम से तैयार की हैं, तो इसमें से थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है, बट ये है कि ये सब बेस्ट कॉलेज हैं जो आपको मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ। अब यहाँ पर इसके बाद जो अगले कॉलेज हैं वो है Parambir Singh institute of technology. जब हम कानपुर लोकेशन की बात करें तो वहाँ पर पी एस I T Kanpur, इसके बारे में आप सुन चुके होंगे, बहुत ज़्यादा चर्चित कॉलेज है, काफ़ी बार चर्चा में आता ही रहता है। कानपुर की यदि हम बात करें तो इस कॉलेज के बारे में सभी जानते हैं जो कानपुर में किसी भी कॉलेज की तलाश में है टेक्निकल कोर्स के, चाहे बीटेक वाला हो चाहे बी फार्मा वाला हो, तो वो लोग भी चयन कर सकते हैं जो लोग कानपुर लोकेशन पे किसी कॉलेज की तलाश में हैं। ये आपका पड़ता है आगरा दिल्ली एक्सप्रेस वे पे पड़ता है ना, तो वहाँ पर ये इसकी जो टोटल ट्यूशन फी है टू पॉइंट फाइव थ्री से लेकर four point three seven lakh के बीच में इसकी जो आपकी ट्यूशन फी है वो पड़ेगी, इसको आप ध्यान दीजिएगा। और कानपुर लोकेशन पे ये कॉलेज है पी एस I T Kanpur, पूरा इसका नाम है Parambir Singh institute of technology. चलिए यहाँ तक थे कॉलेज जो मैंने आपको बताए हैं। यहाँ पर हर वो सिटी जैसे कि वाराणसी का, इलाहाबाद का, लखनऊ का, गौतम बुद्ध नगर का यानी कि नोएडा, ग्रेटर नोएडा एरिया में, उसके बाद जो आता है गाजियाबाद, तो वहाँ पर ये लगभग चार से पाँच सिटी जहाँ पर आप लगातार पूछते रहते हैं, प्रयागराज में भी, तो उन सभी सिटीज़ के एक दो कॉलेज सभी के क्लियर कर दिए गए। अगली लिस्ट में आपको मैं अब सोच रहा हूँ कि कॉलेजेस के कंपैरिजन किए जाएँ, और अभी एक दो लिस्ट और आएगी। अभी एक टॉप फोर्टी कॉलेज की लिस्ट में बनाने वाला हूँ जहाँ पर वो सभी कॉलेज और उनके बारे में और अच्छे से जानकारी दी जाएगी। एक बार ए के टी यू अपनी लिस्ट क्लियर कर दे कॉलेज लिस्ट वाली, तो चीज़ें और भी अच्छे से मैं आपको समझा पाऊंगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि ए के टी यू ने बहुत से ऐसे प्राइवेट कॉलेज हैं जिनका पी सी आई अप्रूवल नहीं हुआ है, उनका मामला फंसा हुआ है। कुछ लोग ऐसे हैं अभी कॉलेज, उन्हीं के चक्कर में सब लेट लतीफ़ हो रहा है। किसकी वजह से? पी सी आई की वजह से। तो इसीलिए थोड़ा सा आप लोग धैर्य रखिए, धैर्य रखेंगे तो चीज़ें बहुत अच्छे से हो पाएंगी। और ये मत सोचिए कि कुछ लोग कह रहे हैं सेशन लेट हो जाएगा, चार साल के बजाय पाँच साल की फार्मेसी में करूंगा, तो ऐसी कोई बात नहीं होने वाली है। सभी लोग मार्च महीने में अपना एग्जाम देंगे, इसके लिए बिल्कुल तैयार हो जाइए। ज़्यादा से ज़्यादा मार्च में आपका एग्जाम जाने वाला है, तो ये नहीं अब आप सोचेंगे मौका नहीं मिलेगा, तो मौके के लिए आप परेशान मत होइए। दस दस प्रैक्टिकल है सभी सब्जेक्ट में, चार सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है जो आपके सेमेस्टर एग्जाम के लिए है, तो बहुत बड़ी लड़ाई नहीं है। लड़ाई बस आपको स्मार्टली लड़ना है तो आप सफल हो जाएंगे। इसके लिए ये मत परेशान होइए कि सेशन लेट होगा, कुछ लेट नहीं हुआ है। दो हज़ार जो बाईस वाले बच्चे थे वो भी दिसंबर महीने से पढ़ना स्टार्ट किए थे। दो हज़ार तेईस में थोड़ा सा पहले हुआ था, एक नवंबर के आसपास क्लासेस चल गई थी। तो ये फार्मेसी में होता रहा है, ये फार्मेसी का पुराना इतिहास है, पी सी आई की लापरवाही की वजह से हर बार होता है। इसके लिए परेशान मत होइए। और एक बार एडमिशन आ गया ना तो फिर एग्जाम पे एग्जाम आएंगे, फिर चीज़ें आपकी ये नहीं सोचिएगा वहां से गड़बड़ी होगी, वहां कोई गड़बड़ी नहीं होगी, जो संघर्ष है बस इसी एडमिशन में है।
तो ये रही टॉप बी फार्मा के प्राइवेट कॉलेजेस की लिस्ट जो मैंने आपको दिया है। अब आप सभी लोग इस लिस्ट में जो कॉलेज हैं अपने लोकेशन के हिसाब से, लगभग सभी जो टॉप की लोकेशन है वहाँ से मैंने क्लियर कर दिया है, तो आप देख लीजिए। उसके बाद आपके लिए एक वीडियो होगी जिसमें अब क्लियर किया जाएगा हर एक वीडियो में कि दो कॉलेज के बीच में कंपैरिजन। उसके लिए आप सभी लोग कमेंट करिए कि आप किन कॉलेजेस के लिए कंपैरिजन की वीडियो चाहते हैं, उसको डिस्कस किया जाएगा। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, love you all, नमस्कार।